अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाने वाले हैं बेसिक चिकन बिरयानी। नॉर्मल जो शुरू के जो लोग होते हैं स्टार्ट कर रहे होते हैं कुकिंग उनके लिए है, बिगनर्स के लिए। ठीक है, इसमें मैं क्या क्या चीज़ें यूज़ कर रही हूँ। मैंने ये तीन मीडियम साइज़ की प्याज ली हैं और तीन ही मीडियम साइज़ के मैंने टमाटर लिए हैं। दोनों को बारीक बारीक काट लिया है। ठीक है जी, half kg से थोड़ी सी कम मेरे पास ये चिकन है। इसके अलावा एक कप मैंने oil लिया है, एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा है oil है, जिसमें मैं चार लौंग, एक dar chini का टुकड़ा, एक हरी elaichi, आठ दाने kali mrch और ये एक badyan का टुकड़ा आ गया है साथ में। ये इतने में oil में पहले फ्राई करूँगी sabit garam masala। ठीक है जी, ये सब डाल दिया है मैंने। ये इतना गरम मसाला है, ये हम फ्राई करेंगे। साथ में एक tez pat का patta ऐड कर रही हूँ। ठीक है जी, ये फ्राई हो रहा है। साथ में मैंने ये adrak lehsan एक चम्मच के जितना कुचल लिया था, थोड़ा सा टुकड़ा अदरक और एक लहसुन का जवा कुचल के जो है वो एक चम्मच के जितना बना के इसको कुचल के ताज़ा ऐड किया है। ताज़ा ऐड करने से ये होता है कि अच्छा फ्लेवर और खुशबू आती है, पुराने रखे हुए में से खुशबू चली जाती है। ये डालने के बाद मैंने इसमें प्याज भी ऐड कर दी है साथ में, और हम प्याज को इतना पकाएंगे, फ्राई करेंगे कि बस इसका कलर चेंज हो जाए। हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है। ठीक है जी, इसका कलर चेंज हो जाए, बस इतना हम प्याज को फ्राई करेंगे। यहाँ जो ये स्टेज है प्याज की, बस इस पे आके हमने इसमें ऐड कर देने हैं अपने टमाटर। टमाटर भी ऐड कर देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। ठीक है, इसके बाद हम और क्या क्या चीज़ें ऐड कर रहे हैं, हम इसमें ऐड कर रहे हैं दो चम्मच भर के ये हमारे पास है green chilli paste. ठीक है, एक टीस्पून haldi है, एक टीस्पून zeera है, और ये जो है मसाला मैंने बना के रखा हुआ है जिसमें lal mrch powder, एक चम्मच भर के lal mrch powder है, हाफ़ टी स्पून जो है वो एक टीस्पून हमारे पास गरम मसाला है, और हाफ़ टी स्पून हमारे पास इसमें ये sabit dhnya है। ठीक है जी, lal mrch powder, garam masala powder और sabit dhnya का ये एक मिक्सचर है, मैंने बना के रख लिया है अपने पास, ये ऐड करेंगे हम इसमें। ठीक है, इसके अलावा दो मैंने आलू लिए थे जिनको पीसेस बना के इसमें ऐड कर दिया है। हमने सिर्फ गरम मसाला, प्याज, टमाटर, आलू ऐड किया था। अब हम बाकी चीज़ें ऐड कर रहे हैं। इसमें मैंने ग्रीन चिली का पेस्ट ऐड कर दिया है। ठीक है, हरी मिर्चें बारीक वाली पीस के ऐड कर दिए हैं। बाकी जो हमारे पास zeera जो मैंने मसाला बना के रखा था वो ये भी ऐड कर दिया है। अब हम इसे कर रहे हैं अच्छे से मिक्स।
इसमें फिर हम ऐड कर देंगे अपनी चिकन। चिकन डाल के भी हम इसे अच्छे से करेंगे मिक्स। और फिर इसके बाद हम इसे ढक के रख देंगे फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए कि हमारी चिकन और आलू जो है वो डन हो जाए। ठीक है जी, एक चम्मच हमने भर के इसमें नमक भी ऐड किया है। ठीक है, अच्छे से फिर हम सारी चीज़ वो करेंगे मिक्स। जब हम अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे तब हम इसमें ऐड करेंगे एक कप पानी आलू और हमारी चिकन गलाने के लिए। ठीक है जी, एक कप जो है पानी ऐड कर दिया हमने। फिर इसको हमने ढक के छोड़ देना है पंद्रह से बीस मिनट के लिए। फिर इसके बाद हम खोल के जो है वो ऐड कर देंगे। मुझे जो है ना मिर्चें कम लग रही थी, मैंने चख के देखा था तो तो मैं एक चम्मच और पिसी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है। ठीक है, फिर इसके बाद जो है हमारा, जब हमने खोल के देखा तो हमारे आलू और चिकन जो है वो हो चुके हैं डन। बस अब और हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है। हमने एक तरफ जो है वाइट राइस जो है वो बॉईल करके रख लिए हैं। ठीक है, सादे पानी में बॉईल करके चावल सफ़ेद बिल्कुल कुछ नहीं डाला, पानी डाल के बॉईल करके रख लिए हैं। बस हमने क्या करना है, हम अलग से तय नहीं लगाएंगे दो तीन जो हमने सालन ये रेडी किया है, बस इस पर मैं अपने सारे चावल डाल दूँगी। लीमू ऐड करी हूँ, लीमू के बाद में जो है वो अपने इसमें सारे चावल ऐड कर दूँगी। ठीक है, अच्छे से इसको बुनाई करी है मैंने। ठीक है, बस और कुछ भी नहीं किया है और कुछ ऐड नहीं किया है। बस हमने अलग से जो चावल करके रखे हुए हैं वो हमने इसी पे अलग से तय नहीं लगानी है। जो ये सालन जो रेडी हुआ है इसी के ऊपर मैं चावल अपने बॉयल डाल दूँगी। हर रंग डालेंगे पीला, एसेंस डालेंगे बिरयानी और जो है वो हमारी बिरयानी बस रेडी हो गई। दम पे लगा देंगे दस मिनट के लिए। चावल हमें एक करनी छोड़ देना है, दम पे लगाएंगे तो वो भी कुक हो जाएगा। फिर हमने इस पर रंग और एसेंस डालना है और ये हो गई हमारी बिरयानी रेडी। सलाद रायते के साथ सर्व कीजिए। इतनी मज़ेदार जो है ये बिरयानी बनती है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।